गाइस आप में से बहुत सारे स्टूडेंट इस बात को लेकर काफी ज्यादा कंफ्यूजन में है कि सर अगर हम deled course class twelfth inter के बाद करते हैं तो हम प्राइमरी टीचर बनने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, d.el.ed होना चाहिए और हमारा सीटेट का पेपर वन पास हो जाएगा तो हम बीपीएससी प्राइमरी टीचर क्लास एक से लेकर पाँच का जो वैकेंसी आता है उसके फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक ना। तो ये बिल्कुल आप एलिजिबल हो जाओगे। लेकिन दोस्तों दूसरा क्वेश्चन स्टूडेंट का ये है ना कि सर d.el.ed कोर्स अगर हम graduation के बाद करते हैं या फिर हम बीए पार्ट वन में है या बीए पार्ट टू में है, तो ऐसे में हम साथ में जो है अगर d.el.ed कर लेते हैं तो क्या हम प्राइमरी टीचर बन पाएंगे या नहीं बन पाएंगे, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आपका ये है कि क्या हम छः से आठ के टीचर बनने के लिए एलिजिबल होंगे या नहीं होंगे, ठीक ना। यहाँ पर दो, इस, इन दोनों चीज़ों को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन है। तो देखो गाइस, ये प्रोस्पेक्टस बीएसईबी के द्वारा जारी किया गया है। हर साल जब भी एडमिशन स्टार्ट होते हैं तो बीएसईबी जो है अपना न्यू प्रोस्पेक्टस जारी करता है, ठीक ना। इसमें डिटेल वाला सिलेबस भी दिया गया है। तो आखिर दोस्तों बीएसईबी ने तो कह दिया है कि आप d.el.ed कोर्स करने के बाद आप क्लास एक से लेकर आठ तक के टीचर बन सकते हो, लेकिन गाइस क्या इस बात को बीपीएससी मानेगा? क्योंकि बीएसईबी अलग है और बीपीएससी अलग है, ठीक है। इस बात को आपको पता होना चाहिए। तो चलिए आज की इस वीडियो में आपको शो कर देता हूं कि क्लास छह से लेकर आठ तक के टीचर बनने के लिए जो अभी नवंबर में वैकेंसी आया है, क्योंकि फर्स्ट फेज का जो वैकेंसी आया था जून में और जिसका एग्जाम अगस्त में हुआ था, तो उसमें छः से आठ का वैकेंसी नहीं आया था, उसमें प्राइमरी का आया था, जिसमें बीएड वालों को भी शामिल कर लिया गया था। और जब सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया, सुप्रीम कोर्ट ने बीएड वालों को बाहर किया, तो ऐसे में दोस्तों बीपीएससी ने एग्जाम लेकर भी जो है बीएड वालों को प्राइमरी में रिजल्ट नहीं दिया था। ये एक प्रकार से कह सकते हो नाइंसाफी किया बीएड वालों के साथ। अब सेकंड फेज का वैकेंसी आया लगभग दोस्तों सत्तर हजार के आसपास इसमें आया है, उनहत्तर हजार के आसपास, जिसमें इकतीस हजार पद जो है वो छः से आठ के लिए है। तो इसमें दोस्तों d.el.ed वालों को भी मौका दिया है। अब यहाँ पर कंफ्यूजन आपका ये है कि सर छः से आठ में ऐसे स्टूडेंट जो graduation करने के बाद d.el.ed करेंगे और जो इंटर अपना क्लास ट्वेल्थ कंप्लीट करने के बाद d.el.ed करेंगे, तो मौका किसको दिया जाएगा छः से आठ में? क्या जिन्होंने d.el.ed जो graduation कर रहे हो तो साथ में d.el.ed कर लिए, तो क्या छः से आठ में उसका एलिजिबल किया जाएगा या नहीं? और यहाँ पर कंफ्यूजन आपका ये होगा, हम जो है graduation के साथ ही साथ d.el.ed कोर्स कर लिए, तो क्या हम छः से आठ में एलिजिबल होंगे या नहीं होंगे? तो देखो गाइस, ये बीएपीएससी का जो है प्रोस्पेक्टस है, जो वैकेंसी आया था नवंबर में और अभी जो दिसंबर में एग्जाम चल रहा है, ठीक है। इसमें आप लोग देखिए इकतीस हजार नौ सौ बिरासी पद है और बाकी टोटल जो है उनहत्तर हजार सात सौ छः है, बाकी अपर क्लासेस के लिए, उच्च माध्यमिक के लिए। तो यहाँ पर क्या कहा गया है, पहले मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिखा देता हूँ, उसके बाद आपका कंफ्यूजन सारा मैं दूर कर दूंगा। देखिए इसे आप लोग बीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड भी कर सकते हैं। अब देखो गाइस, चाहे आपने, ध्यान से सुनिएगा जो मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है ना, ध्यान से सुनिएगा। चाहे आपने दोस्तों d.el.ed कोर्स, चाहे आपने d.el.ed कोर्स क्लास ट्वेल्थ के बाद किया है या graduation के बाद किया है, ठीक ना, साथ वाला भी मैं आपको बताऊंगा। आपने d.el.ed कोर्स क्लास ट्वेल्थ के बाद किया है या graduation कंप्लीट होने के बाद किया है, आप दोस्तों दोनों जगह एलिजिबल हो, प्राइमरी में भी एलिजिबल हो और छः से आठ में भी एलिजिबल हो। पहला डॉट आपका क्लियर हुआ। दूसरा डॉट आपका ये है कि आप दोस्तों deled करने के बाद आप graduation करोगे, ऐसा आपके माइंड में मतलब आपने सोच रखा है, ठीक ना। deled करने के बाद आप graduation करोगे तो भी आप दोस्तों छः से आठ के लिए एलिजिबल हो, ठीक ना। अब तीसरा क्वेश्चन आपका ये है कि सर हम graduation कर रहे थे, बीए पार्ट वन में थे या बीए पार्ट टू में थे, और ऐसे में ऐसे में हमारा जो यहाँ ध्यान दीजिए, graduation दो प्रकार से लोग करते हैं, एक ओपन डिस्टेंस कॉलेज वाला जो कि नॉन रेगुलर होता है और एक होता है रेगुलर। तो पहले मैं आपको नॉन रेगुलर रेगुलर वाला बताता हूँ, ठीक है ना, जो कि इग्नू से होता है और भी नॉन कॉलेज से होते हैं। तो ऐसे में दोस्तों देखिए, आप बीए पार्ट वन में थे या फिर फाइनल ईयर में थे और साथ ही साथ आपने graduation में एडमिशन ले लिया, लेकिन यहाँ पर जो आप सॉरी deled में एडमिशन ले लिया, लेकिन आपका ये जो graduation चल रहा था ये आपका नॉन मतलब नॉन रेगुलर था, डिस्टेंस से था, तो ऐसे में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। आप छः से आठ में एलिजिबल हो, बस आपका सीटेट का पेपर टू पास हो जाना चाहिए। जैसे देखिए आप दोस्तों graduation भी आपका कंप्लीट हो गया, साथ में आपका deled भी हो गया, तो आप क्या करना है, आपको सीटेट का एक एग्जाम होता है जो कि हर साल दो बार होता है, जो कि सीबीएसई कंडक्ट करवाता है। इसमें बस आपको पास होना होता है 150 में से आपको जनरल के लिए 90 नंबर और SC ST OBC reserve category के लिए 82 लाना होता है। तो इस एग्जाम को आप पास कर लोगे तो देखो पेपर वन और पेपर टू अलग अलग होता है, तो पेपर वन पास करके एक से पाँच के लिए एलिजिबल हो जाओगे और पेपर टू क्लियर करके और साथ में आपका graduation हो जाता है, तो आप जो है छः से आठ में भी एलिजिबल हो जाओगे। लेकिन साथ में graduation अगर आपका नॉन कॉलेज से है तो फिर वैलिड है, ठीक ना, छः से आठ में आप वैलिड हो। प्राइमरी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, भले ही आपका graduation रेगुलर क्यों ना हो, साथ ही साथ क्यों ना हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक ना। ये छः से आठ में आता है। अब graduation दोस्तों आपका जो है रेगुलर है और साथ ही साथ आपने deled कर लिया, तो यहाँ पर प्रॉब्लम आएगा। लेकिन दोस्तों बीपीएससी ने ऐसा कुछ नहीं कहा है। देखिए यहाँ पर बीपीएससी ने छः से आठ के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जारी किया है, इसमें उन्होंने ये कहा है कि स्नातक आपका graduation होना चाहिए और प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा, वही जो बीएससीबी ने कहा है, दो साल का आपका डिप्लोमा होना चाहिए। ये चीज आप छह से आठ के लिए एलिजिबल हो और साथ में सीटेट का पेपर टू और सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी आपको पता होना चाहिए। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट गाइस graduation तो कर लेते हैं लेकिन उनका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन मैच नहीं करता, वो कोई सा भी सब्जेक्ट ले लेते हैं, लेकिन आपका सब्जेक्ट जो है ना टीचिंग से मैच होना चाहिए, क्योंकि आप टीजीटी टीचर बनते हैं छः से आठ में तो आपको एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट पढ़ाना होता है। जैसे आप एसएसटी, मैथ, हिंदी, इंग्लिश के टीचर बनते हो तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के बारे में भी बीपीएससी ने बताया है, ये मैं आपको शो कर दूंगा, ठीक ना। देख लीजिए, पहले तो ये आपको पता चल गया। यहाँ पर जो है ना बीपीएससी ने ऐसा कुछ नहीं कहा है कि जो स्टूडेंट जिनका रेगुलर से graduation चल रहा था और साथ में deled हो गया तो कोई प्रॉब्लम आएगा, नहीं नहीं। और लिख लो, प्रॉब्लम ऐसा कुछ नहीं आएगा, लेकिन जो रियलिटी है ना, क्योंकि कोई पता नहीं है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के टाइम वो चेक करने लग जाए, तो ऐसे में गाइस मैं उनके लिए बता रहा हूँ जो करने के बारे में सोच रहे हैं, तो ना करे तो बेहतर है, और जिन्होंने कर लिया तो फिर क्या प्रॉब्लम है। आप प्राइमरी टीचर तो बन सकते हो ना, एक चीज़ पर फोकस कर लो, बाकी छः से आठ के लिए भी भर देना, क्योंकि इतना कुछ नहीं है, क्योंकि बीपीएससी ने इतना कुछ कहा नहीं है कि जिसका साथ में तो प्रॉब्लम आएगा, ठीक ना।
अब देखिए, यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन एक बार देख लीजिए। छः से आठ के भाषा विषय का अगर आप टीचर बनना चाहते हो तो इसमें आपका जो graduation में जो आपका लैंग्वेज है ना, ये ऑनर्स के रूप में हो या फिर सब्सिडरी के रूप में हो तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप छः से आठ के सामाजिक विज्ञान एस के टीचर बनना चाहते हो तो इनमें से कोई दो सब्जेक्ट होना चाहिए। अब बहुत सारे स्टूडेंट कॉमर्स से अपना क्लास ट्वेल्थ कंप्लीट करते हैं और graduation भी कॉमर्स से कंप्लीट करते हैं, तो ऐसे में क्या है कि आपका पास अर्थशास्त्र हो और वाणिज्य आपका कॉमर्स हो तो इनमें से आपका चल जाएगा, ठीक है ना। आप एस एस टी के टीचर के लिए एलिजिबल हो जाओगे। इसी तरीके से छः से आठ का आप मैथ या साइंस के टीचर बनना चाहते हो तो इनमें से कोई दो विषय होना चाहिए। और ये देखिए, ये प्राइमरी का है जो कि नवंबर में सेकंड फ़ेज़ की जो 2.0 की वैकेंसी आया था ना, उसमें साढ़े नौ हज़ार लगभग सीटें जो है प्राइमरी का भी दिया था। अब देखिए दोस्तों, थोड़ा सा और मैं आपका कंफ्यूजन दूर कर देता हूँ। प्राइमरी में जो है graduation आपने साथ में किया है, रेगुलर किया है, ओपन डिस्टेंस कॉलेज से है, d.el.ed के साथ में आपका सेशन मैच कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा क्योंकि इसमें graduation मांगा ही नहीं जाता है।